नाइन Geography का ये Practice questions paper है। इसमें पहले कुछ जो है लगभग तेईस से पच्चीस क्वेश्चन एक एक नंबर का है, very short answer type question. फिर उसमें इसमें से जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन नहीं आता है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आएगा, तो उसी में से इसको सेट किया गया। answer लास्ट में दिया गया है ताकि आप इसको प्रैक्टिस कर सकें। और अगर डिटेल समझना है तो इसका जो है अलग अलग से पार्ट करके डाला हुआ है एक नोट्स टाइप का, तो उसका लिंक नीचे दे दिया गया है। तो पहला क्वेश्चन है what type of climate India has, India किस टाइप का क्लाइमेट है, तो उसको नाम देना है। तो what is climate second question. आपको क्या करना है, इसको क्वेश्चन नहीं लिखना, सिर्फ एक कॉपी लीजिए, उसमें answer लिखते जाइए और बाद में जैसे answer होगा उसको मैच कर लीजिएगा। तो what type of climate India has, तो ये हो गया पहला question. Second question what is climate, climate जो है जलवायु किसको कहते हैं। Which type of climate is found mainly in the south and south east Asia, south और साउथ ईस्ट एशिया में क्या पाया जाता है, किस तरह क्लाइमेट पाया जाता है। Next question is in which places there is a wide difference between day and night temperature. जैसे इंडिया में कौन सा प्लेसेस में दिन जो है <clears throat> और दिन और रात का जो टेम्परेचर है बहुत अंतर देखा जाता है, तो उसको सब देखना है क्वेश्चन नंबर फोर को। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है in which places there is a hardly any difference in day and night temperature, कि कम डिफरेंस रहता है, दिन में जितना टेम्परेचर रहता है उतनी रात में ही रहता है। Six question in which month most of the part of India receive rainfall, कि किस महीना से, किस किस महीना से इंडिया में ज़्यादा बारिश होती है। Next question is seventh question, which type of areas experience less contrast in temperature and condition, temperature condition, किस कौन सा जो एरिया है जो कम प्रभावित होता है temperature. What is the originating point of the north easterly wind, कि नॉर्थ ईस्टर्ली विंड है वो क्या चीज़ है। What is meant of Coriolis force, ठीक है, कोरियोलिस फोर्स होता है, इसको पढ़ा जाता है। फिर what do you mean by jet stream, jet stream क्या है। फिर what eleven question number, what is the intertropical convergence zone I T C Z, what is mean by pressure difference, और सबका जो एक डिटेल से समझाया गया नोट्स है और नोट्स के ऊपर डाला गया है किस किस टॉपिक पर है, तो वहाँ भी आप जाके देख सकते हैं। What is mean by pressure differences where negative in term of monsoon, what is El Nino, El Nino क्या है, सारा का आप answer लिखते जाइए, ज़्यादा ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना है क्योंकि एक एक नंबर का है। टेंथ में जब आ जाइएगा तो वर्ड लिमिट होना रहता है। Which region of India does not have है वेल डिफाइंड कोल्ड सीजन, किस रीजन इंडिया में जो कोल्ड सीजन कम रहता है। What is a striking feature of the hot weather season, hot weather season का फीचर्स क्या है, स्ट्राइकिंग फीचर्स, मुख्य फीचर्स। फिर which area receive the higher average rainfall in the world, कि इंडिया ही में है लेकिन वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बारिश होता है कौन सा एरिया में। सेवनटीन क्वेश्चन है what is the most important factor in thunderstorm development, कि थंडर स्टॉर्म जब होता है बिजली कड़कता है तो उसका इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है।
Which is the highest wind velocity, highest wind velocity क्या चीज़ है। What is the tool to measure the wind speed, wind speed का जो है टूल क्या चीज़ से नापते हैं। What is a temperature, temperature क्या है। फिर 21 जो है ये Multiple choice question है कि the storm in summer season in West Bengal is known as. West Bengal में चार में से हम बताए थे, मैंगो सावर के बारे में बताए, कोलब्रिज के बारे में बताया, कैल बैसाख, काल बैसाखी के बारे में बताया और काल जिठा बताया। फिर twenty two which of the following places receive highest rainfall in the world, Guwahati. फिर बी है चेरापूंजी, सी है मासिनराम, ये चेरापूंजी, सी है गोवा, डी है मासिनराम। तो which of the following causes rainfall during the winter in north western part of India, north in जो वेस्टर्न पार्ट है तो वहाँ पर कौन सा किस कारण से बारिश होती है। अब उसके बाद जब इसको लिख लीजिएगा तो शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन जो थ्री और फाइव मार्क्स का है तो ये लगभग ट्वेल्व क्वेश्चन है, तो बारह क्वेश्चन को इसको आप क्वेश्चन उतार लीजिए और टाइम लीजिए और उसका आंसर्स मतलब कि आप देख सकते हैं इसको। तो सबसे पहले वहाँ का पहला का आंसर्स देख लेते हैं वो सबका जो दिए थे। तो फर्स्ट का answer था कि which type of India has monsoon, तो ये ये वेदर जो था क्लाइमेट था तो मानसून था। फिर सेकंड था क्लाइमेट क्या है, तो what is climate, तो climate refer to the average और ट्रॉप ये typical weather condition observe over a long period. ये थर्टी वर्ष ये ट्वेंटी वर्ष से कम है। थर्ड का ही मानसून है। फोर्थ अगर आपने answer पहले सारा मिला लीजिए, अगर answer आपको कि आ, कम लगता है या मतलब गलत लगता है तो उसको याद कर लीजिए। फोर्थ में था कि कौन सा इंडिया में जो पार्ट है दिन रात में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है ठंडा का, तो थर्ड डिजिट है, दिन में फिफ्टी डिग्री सेल्सियस रहता है, रात में फिफ्टीन डिग्री है, नाइट में ठंड हो जाता है, क्योंकि ये बालू के चलते जाता है। बालू का नेचर है कि सैंड का कि दिन में जब सूरज होता है तो गर्म करिएगा तो ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ठंड करिएगा ज़्यादा ठंड हो जाएगा। अंडमान निकोबार आइलैंड और केरला में ऐसा जो है इंडिया का है, जहाँ पर वेदर जो है कम डिस्टर्बेंस होता है। जून टू सितंबर बरसात का सीजन रहता है। फिर सेवेंथ है कोस्टल एरिया। फिर एट है answer इस तरह से आप मिला लीजिए। These wind originate sub tropical pressure belt था। फिर कोरियोलिस फोर्स क्या चीज़ है, तो ये हम पहले बताए थे कि अर्थ जब घूमता है इस तरीके से तो अपने साथ जो विंड है उसको डिफ्लेक्ट कर देता है, क्लॉकवाइज कर घुमा देता है। तो इसी को दिया हुआ है क्लॉकवाइज ऐसे घूमता है, उसी को दिया हुआ है कि Coriolis force refers to the apparent force caused by the earth rotation. Jet stream के बारे में भी ज़्यादा चर्चा हम पूरी तरह से एक स्पेशल वीडियो बनाए हैं, तो उसमें आप जो लिंक है उसमें सब दिया हुआ है। फिर इंटर ट्रॉपिकल कंजर्वेंस ये कन्वर्जेंस जोन क्या है इलेवेंथ का, उसके बारे में लिखा हुआ answer मिला ये। It means below average and late monsoon. Thirteen है El Nino is a feature connected southern oscillation, इसको इलिनो क्या है उसके बारे में बताया गया है। फिर answer सारा मिला दीजिए। answer मिलाने के बाद ट्वेंटी थ्री तक है। मिलाने के बाद जाके जब इसको मैच कर लिया होगा तो पाउच करके ये करिएगा। फिर उसके बाद जाके आप Short answer questions को इसको उतारिए और इसको लिखिए। फिर क्वेश्चन उतारिए, what are the reasons behind. अब जो थ्री मार्क्स का आपको लगेगा कि थ्री मार्क्स का है तो उसका एट्टी वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम हो सकता है। और फाइव मार्क्स का जब आएगा तो हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो क्वेश्चन उतार लीजिए।
पूरा क्वेश्चन एक एक करके कॉपी में उतार के फिर इसका answer लिखिए। ट्वेल्व क्वेश्चन है। तो मैं आगे बढ़ता हूँ, इसको पाउच करके आप लिख लीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए इसका answer जब लिखने के बाद आप ऑनेस्टली इसका answer मिलाइएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का देखिए पॉइंट वाइज answer देना, ये पाँच पॉइंट है तो पाँच नंबर का है। क्या क्या जो फैक्टर्स है, जो टू का answer इसका एक्चुअली नोट्स में मैंने दिया था तो इसलिए नोट्स का डाल दिया हुआ हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री का answer मिला लीजिए। थ्री जो है तीन नंबर का, फोर में भी नोट्स में है। फाइव का ड्यूरिंग विंटर और इन समर में क्या क्या होता है, हाई प्रेशर बेल्ट, इसको भी समझाया गया नोट्स में। answer आप मिला लीजिए। सिक्स का भी वो सही है। सेवन का answer मिला लीजिए। हिमालय के बारे में कैसे प्रेरित करता है। फिर एट का भी नोट्स जाइएगा, वीडियो बना हुआ है तो वहाँ पर answer मिला हुआ है। नाइन का जैसे पॉइंट वाइज सब तीन तीन नंबर का, तीन पॉइंट है तो तीन नंबर है। नाइन का मिला लीजिए। टेन इलेवन थर्टीन ट्वेल्व तक मिला लीजिए। तो ट्वेल्व क्वेश्चन तो इसको मैच करिएगा। उम्मीद अगर कोई डाउट होगा तो इसको आप हमको मैसेज भी कर ये कर सकते हैं सर कमेंट बॉक्स में। Thank you.